ये ताकत मेरे देश की मुझे माना गाउं के इन लोकों के पाद देख करके और गर्व हो रहा है। हमने गाउं में हिल्थ और वेलनेस सेंटर कोलने का अभ्यान चलाया जिसकी वज़े से आज गाउं के पाद चिकुश्था की शुविदा पहुंच रही है। इन अभ्यानों का बहुत बड़ा लाप हमारी माता और बेहन और बेटियों को हुआ है। एक संवेदंसिल सरकार गरीबों का दुख दर्थ समझने वाली सरकार कैसे काम करती हैं या देश के हर कौने में लोग अनुभव कर रहे हैं। कोरोना के इस काल में जब वैक्षिन लगवाने की बारी आईगी। अगर पहली की सरकार होती तो शायर अभी तक वैक्षिन यहां तक ना आता लेकिन यह मोदी है। मैंने कहां कोरोना जाए उतकी ज़्यादा तेजी से मुझे वैक्षिन पहाड़ों में ले जानी है और मैं सरकार को बढ़ाई देता हूँ मेरे उत्रा खन्नों और मेरे हिमाचल दो प्रदेशों ने सबसे पहले वैक्षिनेशन का काम पूरा कर दिया भाई। इस वैस्विक महामारी में लोगों को बुख मेरी का शिकार ना होना पड़े बच्चों को कुपोशन का शिकार ना होना पड़े इसके लिए हमने प्रधान मंत्री गरीब कलने आन अन्य योजना शुरू की इस योजना की वज़र से उत्राखन के भी लाखों लोगों को मु पुला न जला हो रोटी न पकी हो कोई बच्चा भूका सोया हो वो दीन में देखना नहीं चाहता था और हम सफलता पूर्वक कर पाए भाईयों बेनों कुछ समय पहले ही हमारी सरकार ने उस अवदी को और तीन महिना बढ़ा दिया है ताकि इस तोहारों के दिनों में हमारे गरीब परिवारों को दिक्कत न हो डबल इंजीर की सरकार के प्रयासों से अब उत्राखन में विकाश कारियों में फिर तेजी आ रही है जो लोग गर से पलाइन करके चले गए थे अब अपने पुराने घरों में लोटने लगए हैं होम स्टेक गेस्ट आउस धाबों छोटी छोटी दुकानों में अब रोनक बढ़ने लगी है इन सुविदाओं से उत्राखन में परियतन का हो रहा है विस्तार यहां के विकास को भी गति देने वाला है मुझे खुशी है कि डबल इंजीन के सरकार यहां के विवाओं को होम स्टेक की सुविदा बढ़ाने के लिए युवाओं के स्किल्ड डवलप्मेंट के लिए निरंतन आर्थिक मदद दे रही है सीमावर्तिक छेत्रों से युवाओं को एन सी सी से जोड़ने का भ्यान भी यहां के विवाओं के उजवल भविश के लिए तैयार हो रहा है पूरे देश में सीमावर्तिक छेत्र में जो अच्छी स्कूल होगी अब एन सी से हम वहां चलाएंगे अमदाबाद मुंबई चेन्नाई वहां एन सी जी पच्छतर साल चली अब एन पूरे की साथियों हमारे पहाड के लोगों के सबसे बड़ी चुनोती रहती है कनेक्टिविटी कनेक्टिविटी ना हो तो पाड़ पर जीवन वाकर भी पहाड़ जैसा हो जाता है हमारी डबल इंजिन की सरकार इस चुनोती का भी समाधान कर रही है आजुत्राखन को मोडल कना कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए हर साधन पर काम किया जा रहा है हिमालाई की हरी बरी पाहडियां पर रेल गाड़ी के आवाच उत्राखन के विकास के नई गाथा लिखेगी देहरादुन एरपोर्ट भी अब नए अवतार में सेवा दे रहा है अभी मैं हिम अवी चुमर के लोग हैं ऐसे गाउं में और गाउं में लोग हैं जिन्नों ने अभी तक रेल नहीं देखिये और आप हमारे हमारे में बंदे भारत ट्रेन ले आए बंदे भारत ट्रेन तो अभी तो एक स्ट्रेशन पहुंची है लेकिन पूरे हिमाचल और पहाड के लोगों के लिए बहुत बड़ा तोपा है वो दीन में उत्राखंड में भी देखना चाहता हो गाई आज चाहे हिमाचल से उत्राखंड आना जाना हो या पिर दिल्ली और यूपी से उत्राखंड आना जाना फोर लेन हाइवे और एक्प्रेस पे जल्दी आपका स्वागत करने वाले हैं चार दाम ऑल बेजर रोड उत्राखंड के लोगों के साथ-साथ परियाटकों और सध्धालों को एक नाया आयसाथ दे रहे हैं अब हर कोई परियाटक जो दूसरे राज्यों से उत्राखंड आ रहा है वो यहां से यात्रा का भूत अनुभव लेकर जाता है दिल्ली देरादुन इकानमी कोरिडोर से दिल्ली देरादुन की दुरी तो कम होगी इसे उत्राखंट के उद्योगों की भी बड़ावा मिलेगा भाई और भेनों आदुनी कनेक्टिविटी रास्त लक्षा की भी गारंटी होती है कुछ साल पहले हमने कनेक्टिविटी की दो बड़ी योजनाए शुरू की थी एक भारत माला दूसरी सागर माला भारत माला के तहट देश के सिमावर्तिक शेत्रों को बहतरीन और चौड़े हाइवे से जोड़ा जा रहा है सागर माला से अपने सागर ततों की कनेक्टिविटी को ससक्त किया जा रहा है